नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं Bad Breadth Remedies, मुंह की बदबू दूर करने के घरेलू उपाय। तो दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। सौंफ करें मुंह की बदबू दूर। सौंफ को माउथ फ्रेशनर की तरह उपयोग किया जाता है, जो मुंह की दुर्गंध दूर करने में सहायक है। दरअसल इसमें रोगाणुरोधी गुण होते हैं जो मुंह के बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं। मुंह की बदबू दूर करने के लिए आप सौंफ की चाय दिन भर में कई बार पी सकते हैं, इससे आपको राहत मिलेगी। मुंह की बदबू का उपाय है दालचीनी। स्वाद और खुशबू बढ़ाने के लिए इस्तेमाल होने वाली दालचीनी कई गुणों से भरपूर होती है। इसमें सिनेमिक एल्डिहाइड नामक एक तेल होता है जो मुंह की दुर्गंध को रोकता है, साथ ही मुंह में मौजूद हानिकारक बैक्टीरिया की मात्रा को भी कम करता है। इसके लिए आप एक कप पानी में एक चम्मच दालचीनी पाउडर डालें और उसे उबालें। कुछ देर के बाद उसे छान लें और उस पानी से कुला करें, इससे सांस की बदबू दूर होगी। मुंह की दुर्गंध से बचने का उपाय है लौंग। लौंग में जीवाणुरोधी गुण होते हैं जो मुंह की दुर्गंध से छुटकारा दिलाने में सहायक होते हैं और सांसों को तरोताज़ा रखते हैं। इसके लिए आप मुंह में लौंग के कुछ टुकड़े रखें और उन्हें चबाएं, इससे सांस की बदबू की समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा आप लौंग की चाय भी बनाकर पी सकते हैं। इसके लिए आप पहले एक कप पानी उबाल लें और उसमें एक चम्मच लौंग पाउडर डालें और फिर चार से पाँच मिनट उसे भी उबाल लें। आप अब आप इसे चाय के जैसे जो है बनाकर पी सकते हैं, ठीक है। या आप लाल चाय अगर पीते हैं तो बेटर है, उसमें आप इलायची भी डाल सकते हैं और लौंग भी डाल सकते हैं, तो इससे और आपको फ़ायदा होगा। सरसों का तेल और नमक से मसाज। सरसों का तेल और नमक एक पुराना घरेलू उपचार है जिसका उपयोग आपके मसूड़ों को साफ करने और दांतों पर प्लाक को हटाने तथा मुंह की दुर्गंध दूर करने के लिए किया जाता है। नियमित रूप से सरसों के तेल में चुटकी भर नमक मिलाकर मसूड़ों की मसाज करने से मसूड़े स्वस्थ रहते हैं और बदबू पनपने का खतरा भी कम हो जाता है। तो ये भी आपका घरेलू उपचार है। आपके घर पर नमक भी होगा और सरसों का तेल भी होगा। ये बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। मैं खुद ऐसे ट्राई करता हूँ और महीना में एक दो बार ज़रूर मैं इसे धोता हूँ। मैं भी चाहता हूँ आप भी ऐसे करें ताकि आपके दांत यानी मसूड़ों का जो है लाइफ बना रहे। तो दोस्तों, जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।